प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Shivshankar Vyas, Assistant professor, Government Law PG college Bikaner, LLB first year में हम पीआईएल सब्जेक्ट पर अपनी चर्चा कर रहे हैं और हमने अपनी पिछली क्लास में भारत के संविधान में विधिक सहायता संबंधी प्रावधानों पर चर्चा शुरू की थी, legal aid under Indian constitution. उस संबंध में जो जो प्रावधान मुख्य रूप से थे, जिसमें हमने बात की थी आर्टिकल 39 ए और उसके अलावा भारतीय संविधान के जो अनेक अनुच्छेद बने हुए हैं, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, बाईस, इन सब में जो हमारे न्यायाधीशों के द्वारा निर्वाचन कर और विधिक सहायता संबंधी प्रावधानों की व्याख्या की गई, उस पर हमने चर्चा की थी। आज इसी क्रम में हम कुछ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के डिसीजंस जो इस संदर्भ में दिए गए हैं, इस पे हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करें एम एस हास्काट बनाम महाराष्ट्र राज्य ए I R उन्नीस सौ अठहत्तर सुप्रीम कोर्ट के अगर मामले की बात करें तो इस वाद में सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया था कि निर्धन व्यक्ति को निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराना राज्य का कर्तव्य है, यह उसकी दया या अनुकंपा नहीं है। अर्थात इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो फ्री LEGAL AID की हम बात कर रहे हैं, यानी कि हमने बात की थी थर्टी नाइन ए की, जिसमें ये कहा गया था कि सब चाहे तो इस थर्टी नाइन ए या किसी अन्य विधि के द्वारा निःशुल्क विधिक सहायता की बात की जानी चाहिए। तो ये मामला जस्टिस कृष्णा अय्यर, हम पहले भी बात कर चुके हैं कि पी I L की हम बात करें तो जस्टिस कृष्णा अय्यर और भगवती जो है, इन्होंने इस पी I L को आगे बढ़ाने में अपनी एक महती भूमिका अदा की थी। और इस मामले में उन्होंने ये कहा था कि जो फ्री LEGAL AID की बात है वो राज्य का कर्तव्य है, न कि राज्य की दया या अनुकंपा। साथ ही साथ इसी मामले में इन्होंने कहा कि ऐसे मामलों में राज्य का कर्तव्य है कि वह प्रतिपक्ष के अधिवक्ता को युक्तियुक्त पारिश्रमिक दे जो न्यायालय के द्वारा निर्धारित किया जाए, यानी कि जो वकील है उसको उसका मेहनताना भी मिलना चाहिए, युक्तियुक्त यानी कि रीजनेबल जो उसका मेहनताना बनता है वो भी दिया जाना चाहिए। इसी प्रकार हुस्न आरा खातून बनाम गृह सचिव बिहार सरकार 1979 और सुखदास बनाम अरुणाचल प्रदेश 1986, इन वादों में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि विधिक सहायता प्राप्त करने का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 में मूल अधिकार है तथा न्यायालय का यह कर्तव्य है कि वह अभियुक्त को उसके इस अधिकार से अवगत कराए। हमने पहले भी कई बार चर्चा की है कि जो आर्टिकल 21 है न्यायालयों ने आर्टिकल 21 की व्याख्या इस प्रकार से की जिससे कि जन समस्याओं का समाधान संविधान में संशोधन किए बिना किया जा सके। और इस मामले में ये कहा गया कि आर्टिकल 21 के अंतर्गत ये LEGAL AID प्राप्त करना किसी भी व्यक्ति का फंडामेंटल राइट है और कोर्ट की ये ड्यूटी बनती है कि वह अभियुक्त को उसके अधिकार से अवगत कराए, यानी कि उसके आवेदन की प्रतीक्षा किए बिना उसे निःशुल्क विधिक सहायता की व्यवस्था की जानी चाहिए। ये नहीं है कि वो पहले सब इसके लिए अप्लाई करे, उसे तुरंत इस बात से अवगत कराया जाए, उसके आवेदन का इंतजार ना किया जाए और उसे फ्री LEGAL AID की व्यवस्था करवाई जाए। इसी प्रकार खत्री बनाम बिहार राज्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि निःशुल्क विधिक सहायता का अधिकार तब उत्पन्न होता है जब अभियुक्त मजिस्ट्रेट के समक्ष पहली बार उपस्थित होता है या लाया जाता है, और ये अधिकार ट्रायल के दौरान भी बना हुआ रहता है। यानी कि फ्री LEGAL AID का जो अधिकार है वह जिस समय अभियुक्त को, एक्यूज्ड को कोर्ट में पहली बार अपेयर उसे लाया जाता है या पेश किया जाता है या वो उपस्थित होता है, उसी समय से और विद इन ट्रायल के दौरान भी उसका ये अधिकार बना रहता है। इसी प्रकार डी के त्रिवेदी बनाम भारत संघ के मामले में न्यायालय ने अभिनिर्धारित किया कि विधिक सहायता स्कीम को क्रियान्वित करने के लिए एनजीओ की सहायता लेनी चाहिए, उनको आगे लाना चाहिए, उनको प्रोत्साहित करना चाहिए, उन्हें इस संदर्भ में एड दी जानी चाहिए और उन्हें राज्य के नियंत्रण से मुक्त रखा जाना चाहिए, जिससे कि वे अच्छी तरीके से इस कार्य में अपना योगदान दे सके। इसी प्रकार किशोरी चंद बनाम हिमाचल प्रदेश राज्य 1991 का जो मामला है, इस वाद में यहाँ तक कह दिया गया कि यदि अपराध जघन्य है और अभियुक्त को दिया गया अधिवक्ता अनुभवहीन है तो ये आर्टिकल 14, 19 और 21 के विरुद्ध होगा। क्या कहना चाह रहा है कि साहब, जो जिस व्यक्ति को आप LEGAL AID की व्यवस्था करवा रहे हो, यानी कि निःशुल्क विधिक सहायता दिलवाए जा रहे हो और उसके द्वारा किया गया अपराध गंभीर प्रकृति का अपराध है और उसमें एक अनुभवहीन अधिवक्ता उसे मुहैया करवाया जाता है, तो ये संविधान की भावना के विपरीत होगा और ये आर्टिकल 14, 19 और 21 के विरुद्ध होगा। इसी प्रकार संतूराम बनाम स्टेट ऑफ राजस्थान 1994 के मामले में राजस्थान हाईकोर्ट ने स्पष्ट किया कि निःशुल्क विधिक सहायता स्कीम को सार्थक बनाने तथा कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्जेक्ट को प्राप्त करने के लिए मूल अधिकारों के परिप्रेक्ष्य में इन्हें देखा जाना चाहिए।
और लास्ट हम बात करें कि महाराष्ट्र राज्य बनाम मन्नू भाई के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि विधिक सहायता स्कीम के अंतर्गत निजी महाविद्यालयों और संकाय सदस्यों को अनुदान दिया जाना चाहिए, जिससे कि वे इस स्कीम में अपनी एक महती भूमिका अदा कर सके। इस प्रकार न्यायालयों ने अपने अनेक निर्णयों के माध्यम से जो फ्री LEGAL AID है, उस अधिकार को और अच्छी तरीके से इस्टेब्लिश स्थापित किया। धन्यवाद।